नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपको स्मार्ट कार रिव्यू में दोस्तों, आज की हम इस वीडियो में बात करने वाले Tata Motors के तरफ से आने वाली एक best new upcoming SUV जो की एक segment में आने वाली अलमोस्ट सभी कारों को कटिटा कर देगी जिहां दोस्तों हम बात कर रहे हैं 2021 टाटा ब्लेकवर्ट फाइब सीटर SUV कार के बारे में जिसका सीधा-सीधा मुकाबला उंड़ाई की करेटा निसान की के क्रैनों की डेस्टर और किया की सेल्टर जैसे सांदार कारों से कड़ी टकर होगी तो यहीं दोस्तो टाटा ब्लेकवर्ट SUV कार की चर्चा काफी लंबे समय से इंडियन मार्केट में किया जा रहा है तो फैनली अब न्यू मोडल ब्लेकवर्ट SUV कार बनकर रेडी है तो वहीं टाटा ने अपने नई SUV ब्लेकवर्ट को एक बोल्ड लुक देने के लिए इसमें कई सारे नए फिचर्स के लैस्की हैं जो कि टाटा ब्लेकवर्ट SUV को एक सांदार और एक स्पोर्टी लुक दे रही है तो उसी के बारे में आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो वीडियो में लास्तक बने रहना ताकि आपसे 2021 टाटा ब्लेकवर्ट SUV कार से जुड़ी तमाम अपडेट आपसे मिसना और आपको कोई भी स्मार्ट कार की रिव्यूच ये तो सस्क्राइब कर ले हमारे चैनल स्मार्ट कार रियू को दोस्तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना तो दोस्तो 2021 टाटा की नई अपकमिंग ब्लेक वर्ट SUV कार काफी ज़्यादा एडवांस फिचर के साथ लैस होगी और एक नए अंदाज के साथ इंडियन मार्केट में देखने की मिलेगी जियां दोस्तो सबसे पहले हम बात कर लें इसके लुक्स और डिजाइन की तो कमपनी ने इसको किसी तरीके से खाली नी छोड़ा इसको फिचर्स में वर लोडेड के साथ एक हैवी लुक दिया गया है जो कि लोगो को अपनी और और भी ज़्यादा अट्रेक्ट करता है जियां दोस्तो सबसे पहले हम बात कर लें इसके फ्रंट लुक की तो सामने की तरह आपको टाटा की वेजिंग के साथ एक हैवी लुक के फ्रंट गिल देखने की मिलेगी जो की काफी अट्रेक्टिव फ्रेल और इसके साइड प्रोफाइल को भी एक हैबी लूग दिया गया है जो कि टाटा नई ब्लेक वेड एसीवी को चार चान लगाने में कोई भी कसन नहीं चोड़ रही है ओवरल हम कह सकते हैं कि टाटा ने लोग की एसीवी की तरफ बढ़ते क्रेश को देखते हुए टाटा ने एक सांदार और प्रेमियम एसीवी को इंडियन मार्केट में उता रहा है दोस्तों ही टायर के साथ आपको और सिक्स्टिन और सिवेंटी निस तकी विल्कुल नए डियन की स्टील विल या एलोई विल की ओप्शन जैसे फिचर्स आपको इसके एक स्टीयल लुक्स में देखनेंग मिलेंगे दोस्तों ही अब बात आती है इसके एंडियन्स पावर की तो 2021 टाटा ब्लैकवर्ड नई SUV कार के एंडियन्स में आपको बियस्टिक्स नाम का 1.5 लिटर का पेट्रोल इंडियन देखनेंग मिलेगा जो की 120 पियस के करीब पावर देगी और साथ ही आपको 1.5 लिटर का टर्बो चार पेट्रोल इंडियन भी देखनेंग मिलेगा आपको 6-speed की मैनवल के साथ-साथ, ओटोमेटिक गेरबॉक्स और DCT गेरबॉक्स की आप्शन में देखनेंग मिलेगी और ये नई SUV आपको front wheel drive की standard option में देखनेंग मिलेगी और दोस्तों है टाटा की black white SUV कार multi driving mode के साथ-साथ multi traction mode की option में देखनेंग मिलेगी दोस्तों ही थोड़ा द्यान दे इसके इंटियर की तरफ तो 2021 टाटा की नई black white SUV कार की इंटियर को काफे ज़्यादा premium इंटियर बनाये गया के इंटियर फ्रेंड में आपको 9 इंस तकी input touch screen डिस्पले दिया जाता है जो की connectivity और convenience के advanced feature को support करेगा और साथ ही आपको नए software dashboard के साथ टाटा की वेजिंग के साथ multi-work steering wheel देखने मिलेगी जो की काफ़ी खुप सुरत होगी और साथ ही आपको 7 इंस तकी digital instrument collector automatic climate control, post the stop button, wireless mobile phone charging, heated and bentaded seat, large paramix, sunroof, high stable driver seat जैसे features आपको इसके इंटियर लुक्स में देखने मिलेंगे दोस्तों ही आप बात आती है इसके सुरच्चा कबज यानि safety के तो 2021 टाटा की नई blackbird SUV कार के safety में आपको all airbag, reverse parking camera, high standstill body, AVSV, TVD, all disc brake, electronic accessibility program, active emergency brake, driver attention warning system, seat well rewinded with petersoner, cruise control, launch assistant, tire pressure melting system जैसे features आपको इसके safety लुक्स में देखने मिलेंगे दोस्तों ही फैनली बात करें 2021 टाटा की नई upcoming SUV कार, टाटा blackbird SUV कार की price की तो price में आपको एक अनुमान के अनुसार 9 lakh से श्रोक कर 15 lakh तक की आपको इंडियन मार्केट में नई blackbird SUV कार देखने को मिलेंगे तो दोस्तों टाटा मोटर्स की तरफ से आने वाली ये SUV आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं इसी के साथ आप हमारी चैनल पे नए हो तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दवा ले ताकि ऐसी स्मार्ट कार की वीडियो मिले आपको सबसे पहले और वीडियो संदाए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें